नमस्कार, आज हम लोग बाज़ार वाली पनीर घर पे बना के तैयार कर जाई। तो पनीर आप बाज़ार से भी मंगा सकीला, लेकिन कभी कभी हम लोग के घर में दूध बच जाला तो समझ में ना आवेला कि वो दूध का का कल जा। तो वो दूध से आप ऐसा पनीर बना सकीला। तो ये पनीर बाज़ार से भी बढ़िया बन के तैयार होले और बाज़ार से भी नरम बन के तैयार होले और एकदम ताज़ा पनीर आपका घर पे बन के तैयार हो जाए। तो ये पनीर बनावे के लिए हम यहाँ पर एक लीटर दूध का इस्तेमाल कर लें। दूध आप कोई सा भी ले सकीला, गाय का ले सकीला, भैंस का ले सकीला या फिर पैकेट के दूध से भी आप पनीर बना सकीला। ये दूध के आप गर्म कर लेवे के यहाँ। तो जैसे ही दूध में पहला उबाल आवे तो करछी की सहायता से थोड़ा सा चला लें और अब यहाँ पर आंच की धीमी कर दें और धीमी आंच पर ये दूध के उबले दें। और दूध के फाड़े के लिए एक नींबू का रस रख लें। एक लीटर दूध में एक नींबू का रस काफ़ी है। एक लीटर दूध में एक नींबू के रस से दूध अच्छी तरह से फट जाला। आप चाहें तो विनेगर और फिटकिरी से भी फाड़ सकीला, लेकिन नींबू हर घर में उपलब्ध होला तो हम यहाँ पर नींबू का इस्तेमाल कर ले हैं। नींबू का रस निकाल के अच्छी तरह से छान लेवे कर और में थोड़ा सा एक से दो चम्मच के करीब पानी भी मिला लेवे के है। और इसी दूध में अब थोड़ा थोड़ा करके नींबू के रस के डाले के है। कभी कभी आधा नींबू में ही दूध फट जाला, लेकिन कभी कभी ना फटेला तो पूरा नींबू का रस डालें। एक लीटर दूध एक नींबू से अच्छी तरह से फट जाला और नींबू का गंध भी ना आवेले छेना में। और यदि आपके पास विनेगर होखे सफ़ेद वाला सिरका तो उसे आप फाड़ब तो एक से दो चम्मच में थोड़ा सा पानी मिला के फाड़ब तब भी आपका एक लीटर दूध बढ़िया से फट जाला। तो यहाँ पर देखिए आधा नींबू का रस डाले के बाद ये दूध थोड़ा थोड़ा फटला तो हम पूरा नींबू का रस डाल देते हैं। पूरा नींबू का रस डालते ही दूध अच्छी तरह से फट जाए। नींबू का रस डाले के बाद करछी की सहायता से चला के अच्छी तरह से दूध में मिला लेवे के। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि दूध बिल्कुल अच्छी तरह से फट चुका है। बस एक से दो मिनट तक और एक मध्यम आंच पर पका लेवे के है तो आपको दूध एकदम अलग हो जाए और पनीर एकदम अलग हो जाए। तो यहाँ पर हम लोग का छेना दूध से एकदम अलग हो चुका है। अब यहाँ पर गैस के बंद कर देवे के और एक बड़ा सा कटोरा ले लेवे के और पर ऐसा बड़ी सा छन्नी रख देवे के और छन्नी रखे के बाद एक साफ़ सूती कपड़ा ले लें महीन सा। तो यहाँ पर ही हम छेना फाड़े के लिए हमेशा इस्तेमाल करीना ये कपड़ा एक ही बढ़िया से धो के साफ़ कर लें और ओकरे बाद जौन ई दूध फट के तैयार भला ओके में डाल देवे के है। और अब धीरे धीरे एक एक तरफ का कपड़ा उठा के चारों तरफ का कपड़ा एक जगह इकट्ठा कर लें ताकि आपका छेना छन के इकट्ठा हो जाए। तो यदि आपके सिर्फ छेना का आवश्यकता होगा तो इस तरह से कपड़ा के बांध के एक घंटा या आधा घंटा के लिए लटका दें तो आपका छेना बन के तैयार हो जाए। लेकिन हम लोग के पनीर बनावे के है तो सबसे पहले एक कपड़ा के इस तरह से लटका दें, काहे कि अभी बहुत गर्म है तो छुअल भी एक मुश्किल है। तो इनमें हल्की सा गांठ मार के एक एक कहीं भी थोड़ी देर के लिए लटका दें, पाँच से दस मिनट के लिए। पाँच से दस मिनट के बाद ही थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए तब एक इस तरह से मोड़ के और किसी थाली पर इस तरह से चपटा करके रख देवे के है और थोड़ा सा दबा दबा के एक बराबर भी कर लेवे के है। और अब ए पे कोई सा भी थोड़ा सा भारी चीज़ रख दें। तो यहाँ पर हम ये सब्जी काटे वाला जोन बोर्ड है ओके हम पहले रख देते हैं और उसके बाद एक पर एक भगोना पानी रख देते हैं। आप यहाँ पर दाल या चीनी वाला डब्बा भी रख सकेला, बस कुछ सामान भारी रहे के चाहिए ताकि ए पे दबाव पड़े और आपका पनीर अच्छा से सेट हो जाए। तो एक घंटा बाद आपका पनीर लगभग सेट हो जाए। तो यहाँ पर अब एक घंटा के करीब हो चुका ला, पनीर अच्छी तरह से सेट हो गया। आपके ऐसे ज़्यादा सेट करे के होत है तो आधा घंटा के लिए फ्रिज में रख दें। फ्रिज में रखे से ही और अच्छी तरह से सेट हो जाला। तो यहाँ पर हम एक आधा घंटा के लिए फ्रिज में भी रख दे रही हैं। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छी तरह से हम लोग का पनीर सेट हो गया। तो ये पनीर एकदम बन के तैयार हो गया, एकदम नरम मुलायम घर का पनीर बन के तैयार भला। हम आप लोगन के काट के भी दिखा देते हैं कि पनीर कितना अच्छा तरह से बन के तैयार भला। तो यहाँ पर एक लीटर दूध से इतना पनीर बन के तैयार भला। तो पनीर का मात्रा दूध के मात्रा के ऊपर निर्भर होले, जितना बढ़िया दूध रहेला और जितना ज़्यादा दूध रहेला उतना ज़्यादा पनीर आपका बन के तैयार हुई। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि कितना बढ़िया पनीर कितना झटपट जल्दी से बन के तैयार हो गला। अब ये पनीर से आपका जौन मन करे त्योना बना सकीला। ये घर का शुद्ध और सस्ता पनीर बन के तैयार है। तो आपका जब भी घर पे मन करे पनीर बनावे का तो आप इस तरह से बना लें, एकदम अच्छी तरह से आपका पनीर बन के तैयार हो जाए। तो ये भैंस के दूध से इतना पनीर निकलेला। आप चाहें तो गाय के दूध से भी निकाल सकीला, लेकिन भैंस के दूध में थोड़ा सा पनीर ज़्यादा निकलेला, गाय के दूध में थोड़ा सा कम निकलेला। या फिर पैकेट के दूध से भी आप ऐसा पनीर बना सकीला, तभी आपका पनीर ऐसा ना बन के तैयार हुई। तो ये वीडियो आप लोगन के थोड़ा भी यदि अपनी भाषा भोजपुरी में पसंद आई हो तो वीडियो के लाइक शेयर कमेंट कर बिल्कुल भी ना भूलें। और यदि चैनल पर नया है ऐसे और भी रेसिपी अपनी भाषा भोजपुरी में देखल चाहते हैं तो Bhojpuri Sakhi recipe के सब्सक्राइब कर लें और नीचे कमेंट जरूर कर करें। कमेंट के लिए से पता चलेला कि आप लोगन के ये वीडियो अपनी भाषा भोजपुरी में कैसन लगत है। तो मिलत हैं फिर अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।